अपने अंदर की क्रियेटिविटी को बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है आप डिफरेंट तरह के स्टोरी लिखना शुरू कीजिए जितना ज्यादा आप स्टोरी लिखेंगे आप अंदर से फ्लेक्सिबल होते जाएंगे आपका मन अच्छा रहेगा आप दिन भर में 70% समय जिस चीज को सूचते हैं वो अधिक्तर क्रियेट होता है अगर आप 70% टाइम ये सूचते हैं कि आपके पास पैसे नहीं है तो आपके पास वही होगा जो आप सूचते हैं इसलिए कोई भी एक सीरियल आज देखिए और उनके एक्टर्स को देखिए औ और उनसे आप अपने आपको कंपेर कीजिए कि उनमें कितना ज्यादा कॉंफिडेंस है उनकी डिक्शन कैसी है उन्होंने कितना तयारी किया होगा कैसे विज्ञान कहता है समान चीजे उसी तरह की चीजों को अगरशित करता है जैसे मैगनेट लोहे को अगरशित करता है प जो आज मैं फिल्मों में देखता हूँ, उसके बीच की रेखा धीरे धीरे घड़ती जा रही है, और ये अच्छी बात है, हर शब्द की एक फ्रिक्वेंसी होती है, अगर आप किसी को गाली देते हैं, तो उसकी भी एक फ्रिक्वेंसी है, और अगर आप किसी से प्यार से बा जैसे आपको अगर मुंबई जाना है, लेकिन आप कितने भी महनत कर ले और दिल्ली के ट्रेन में बैठ जाएं, तो कभी आपको मुंबई नहीं मिल सकता, हर पल यहां जी भर जीओ, जो है शमा, कल हो ना हो, जब भी कोई राइटर गाना लिगता है, उसकी जिन्दगी भी रहती है, वो एक्सपीरियंस रहता है, कितनी अच्छी बात है कि हर मोमेंट आपको हैपी रहेंगे, तो पूरी जिन्दगी हैपीनेस रहें, अधिकतर लोग 95 प्रतिशक भीड का हिस्सा होते हैं, 5% लोग क्रेटर होते हैं, जिनको देखकर वो भीड ताली बजाती है या ख हिकतर हमको समझ में नहीं आता है, अगर आप रोज मेडिटेट करते हैं या ब्लैंक माइंड की प्रैक्टिस करते हैं तो यह सारी एनरजी आपको यादों, यह संखठा, गजोधार, बिर्जू, यह अपना टरेन छूटा को बाजू आला, अरे पूरा पब्लिक उल्टा भा है, आपको पहला कदम लेना बहुत जुरूरी है, अगर आपको एक्टर या एक्टरस बनना है, तो पहला कदम लीजिए, ठीटर जोइन कीजिए, या कोई क्लास जोइन कीजिए, भगवान ना करें, आपके हाथ में अगर चोट लग जाए गलती से, तो आप किसी भी एक्टर और एक्टरस हैं, वो नॉन स्टॉप रीडिंग की प्राक्टिस कीजिए, नॉन स्टॉप रीडिंग मतलब करी 20 पेज, रोज आप पढ़िए जोर जोर से, तो आपका वकैबलरी अच्छा होगा, डिक्शन अच्छा होगा, पांसेंटरेशन, फोकस, जब कभी ऑड रीडिशन आप देने जाते हैं, अपने साथ कुछ और भी ड्रेस्स रखिए, अलग-अलग तरह की, जिस तरह का कारेक्टर आपको मिलेगा, उसके हिसाब से अगर ड्रेस को चेंज करते हैं, या उस तरह का ड्रेस पहनते हैं, तो फीलिश करते हैं, अजलिश करते हैं, या